पर जब्देनाती you कैसफरां are you यहां पे मैं sortESS से मश्री का फ्राई बना रही हूं और तोप से मश्री को मैं अच्छी तरह से धो काट के रोखिली हूं तीन पीस तोप से मश्री है मेरा और यहां पे प्याज अदरण लैसुन जो लाहिए हूं और यहां पे मिर्चा को मैं पीस कर बारिक पेश्ट बना ली हूं उस पेश्ट को मैं यहां पे डाल दी हूं और यह चावल का गुरा है चावल का पाउडर और यहां पे बेशन ली हूं जितना चावल का पाउडर रहेगा उतना ही बेशन को मैंने लिया है और मैं बैटर नहीं बनाऊंगी क्योंकि तोपसे मचली बैटर में पकरता नहीं है वो काफी स्लीपरी होता है तोपसे मचली तो और यहां पर मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और काफी slippery रहता है मचली तो बैटर पकरता नहीं है इसलिए मैं उसका बैटर नहीं बनाओंगी बस उसमें सारे मसालों को दे करके मैं मेरिनेट करके और बस फ्राइ करूंगी और नमक भी मैं डाल दी हूँ स्वादय नुसार आप लोग अपना डाली जिए गाए खाना बनाना आज कल अजबस आता फृट अजार किसी को आता है और परिमान अबर आपने बताने से अपटा सीध़ दशंुद्ह किसी का ज्यादा होता है कोई थोड़ा कम नमक खाते हैं कोई ज्यादा नमक खाते हैं तो उस हिसाब से अपना टेष्ट देख लेना चाहिए और यहां पर नीबू डाल रही हूं मैं अधा नीबू मैं नीचोर दी हूं इसमें इससे बहुत ही अच्छा टेष्ट आता है तोप कर दाल सकते हैं नहीं खुँ अच्छा लगता है और यह मेरा मसालों के साथ मचली कोट हो जाली हूं अब मैं इससे ब्राइ कर लूंगी और इसमें ऐसे ही मसाला रहने से मतलब बैट रहने से यह नहीं प्राइगा नहीं हो बैटल में ठ्टलि चोड़ दे ब्रता है तो उऑ और मैं दूसरे तरीका से भी बनाती हूँ, वो भी मैं किसी दिन आप लोग के साथ सेयर करूंगी और यहाँ पर नमक मैं डाल दी हूँ, नमक थोड़ा कम था इसलिए क्योंकि जब आप लोग बीनर है क्योंकि हर चीज टेस्ट करके बनाया तो ज्यादा बेटर रहेगा और यहाँ पर तेल मैं गरम कर ली हूँ यह है सरसो का तेल और तेल को अच्छी तरह से गरम करने परेगा थोड़ा ज्यादा परिमान में क्योंकि यह मचली पूरा मतलब गो क्रिस्पी अच्छीपक उस सथे समय क्योंकि ख़क्रइब कैसी अर्डेक गूरा मातलया भी यह है और भी अगलेеспस्टीव चेला व्हान पात्तिश के जिस टेच कर को सकते हैं अजह क्रिदे बीस्किट का गूरा में आप लोग बेटर बनार कर सकते ह। शुन बिस्कित का मेरे बच्छा रहे हैं तो उपर से तो ब्राउन कलर आजाएगा लेकिन अंदर से मचली कच्छा रह जाएगा और यह इक्ट्रा जो मसाले मेरे बचे हुए है मैं मचली के ऊपर कोट कर दे रही हूँ जिससे की अच्छा मसालेदार फिस फ्राई लगे और यह मचली ऐसे मने बैटर पकरता नहीं है काफी स्लीपरी जो होता है उसके वज़े से इसका बैटर इसके बॉड़ी से फिसल जाता है तो थोड़ा मुस्किल होता है इससे लगाने और मसालो को कभी भी वेष्ट नहीं करना चाहिए मसाला डालने से बहुत अच्छा फिस फ्राई बनके तयार होता है जितना ज्यादा मसाला रहेगा फिस फ्राई का तेष्ट उतना ही बेटर रहेगा और यह एकदम अलग तरह का रेसीपी है इसे जरूर आप लोग एक लग करें जितने बहुत ही जा बहुत ही मझना घंग तो रहेगा थी थोड़ा आफ। सी फ्राई करें और फार दूछा यहकर से बहुत के फिस फ्राई को एकडिता फिर पर शी कर ल departments बैफ फिर खृई कर लेशोफे जब खाना खाते बाठें तबंडे एक पिरत्चला चाहश को अच्छी तरह से फ्राई हो जाता है और एकदम क्रिस्पी भी बन जाता है और मचली जो अंदर तक पुरा अच्छी तरह से पख जाता है तो जब भी आप लोग खाना बनाया है एक बार फ्राई करके रख ले फिर जब खाना खाने बैठे तो फिर से उसे एक बार ओयल में गरम कर ले तो इससे होता क्या है हम लोग जेनरली ऐसा सोचते हैं यहां पर मेरा मचली बनके तयार हो गया है ओके बाय फ्रेंड्स